नमस्कार मेरे प्यारे साथियों, कैसे हो आप सब? उम्मीद करता हूँ सब अच्छे होंगे और आप लोगों की तैयारी बहुत अच्छे से चल रहा होगा। मेरे प्यारे साथियों, एक बहुत बड़ी गुड न्यूज़ और ख़ास करके खुशखबरी बहुत सारे बच्चों के लिए है और कल आप लोगों को मिल गया होगा कि किस प्रकार से वैकेंसीज बढ़ी और वैकेंसी कितनी बढ़ी और कौन से कौन से स्टेट में बढ़ी, सभी चीज़ों पे बात करेंगे। साथ ही साथ इस बार कट ऑफ में क्या प्रभाव पड़ेगा, क्योंकि कट ऑफ का जो पहले हमने वीडियो बनाया था, जो मैंने लगभग डेढ़ लाख बच्चों ने प्यार दिया था इस वीडियो में और मैंने ये एक डाटा दिया था, बेहतरीन डाटा, लेकिन इस डाटा पे मैं छेड़छाड़ करूंगा, ये कंफर्म एक डाटा बताऊं, बताऊंगा कि क्या इस बार आपका कट ऑफ जाने वाला है पूरी डिटेल्स में। यदि आप चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, बेल आइकन को दबाना ना भूलिए, जिससे आने वाली सारी लाइव क्लासेस या अपडेट्स की नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। मेरे प्यारे साथियों, इतना प्यार सपोर्ट दिखाने के लिए धन्यवाद, thank you. चीज़ों को देखेंगे, पहले भी मैंने बताया था जब स्टार्टिंग में वैकेंसीज आई थी तभी कि वैकेंसीज बढ़ के लगभग चालीस हज़ार प्लस हो जाएगी। उस टाइम बच्चों ने नकारा था कि क्या सर आप कुछ भी बोलते हो, तो बड़े-बड़े चैनल नहीं बोलते, वो डाटा हम आपको SSC GD के बारे में दे पाते हैं, क्योंकि मेरा ये चैनल स्पेशल जो है ना प्रेरित, वो SSC GD को लेकर ही है। ठीक है मेरे साथियों, तो इनको मैं बता दूं कि इस पर काफ़ी रिसर्च रहता है चीज़ों को लेकर कि क्या सही है और क्या गलत है, तभी हम लोग देते हैं, चाहे वो कट ऑफ का डाटा हो या कुछ भी। पिछले बार का जो डाटा रहा था cut off all over India के सभी यूट्यूबर्स के डाटा गलत हुए थे, लेकिन आप यहाँ पे देखेंगे मेरी वीडियोज अभी भी पड़ी होगी कि जो कट ऑफ का डाटा मैं दिया था एक्यूरेट एक दो नंबर का इर्द गिर्द रहा था और डाटा लगभग मैं बराबर रहा था। उस टाइम बच्चे ने जब मैं दिया था कितना कट ऑफ जाने वाला, बच्चों ने बोला था नहीं जाएगा, वो बहुत ज़्यादा बोल रहे हो, लेकिन एक एक्यूरेट दे पाया था कि किस प्रकार से डाटा आप लोगों को बढ़ेगी। ठीक है, चलिए बात करते सीधे टॉपिक पे कि मेरे प्यारे भाई यहाँ पे आप देखेंगे सबसे इंपॉर्टेंट वाली बातें कि, कि इस बार जो पहले जो वैकेंसी जब आई तो उस टाइम वैकेंसी की जो संख्याएं थी आपको भी पता है कि छब्बीस हजार एक सौ छियालीस, ठीक है, और अब बढ़कर हो गया है छियालीस हजार छः सौ सत्रह, मतलब टोटल वैकेंसी जो बढ़ी है वो बीस हजार चार सौ इकहत्तर है। ये अगर मैं बता दूं कि ये बहुत बड़ी वैकेंसी होती है, बीस हजार का प्लस वैकेंसी बढ़ना बहुत, अगर मैं बात करूं अपने आप में तो लगभग पचहत्तर से अस्सी परसेंट के लगभग अप्रोक्सीमेट आपका ये बढ़ा है। ठीक है मेरे प्यारे भाई, इतना परसेंट बढ़ने का मतलब है कि कट ऑफ में क्या गिरावट आएगा, चीज़ों के बारे में अच्छे से समझेंगे। ठीक है, ये हमारी रही। अब बोलोगे सर क्या कहीं किसी नहीं, सभी स्टेट्स में अगर आप देखोगे तो लगभग मैक्सिमम स्टेट्स में आपकी वैकेंसीज बढ़ी है। मतलब क्या है कि पहले अगर आपके सपोज करिए कि आपकी वैकेंसीज पहले सौ थी, अब आपका लगभग एक सौ सत्तर हो गया होगा, अब अगर आप उठाकर देखेंगे तो। ठीक है, लगभग मैं आपको बता दूं कि ये कंप्लीट डाटा जो दे रहा हूं आप लोगों के लिए, वो चीजें आप लोगों को बारीकी से समझाने की कोशिश कर रहा हूं कि किस प्रकार से आप लोगों की कटअप जो है वह बढ़ेगी। अब कटअप के बारे में अगर मैं बता दूं कि सर कितना बढ़ेगी, इसके ऊपर भी हम थोड़ा सा थोड़ा बात हम कर लेते हैं। देखिए अगर मैं बात करूं मेरे प्यारे भाई कि वैकेंसीज बढ़ने पर क्या कटअप कम जाएगा, तो सपोज करिए कि मेरे प्यारे भाई अगर वैकेंसी अभी सौ नंबर जाती है तो सौ में लगभग मेरे प्यारे भाई सात सौ बच्चे होंगे। ठीक है, सपोज करिए सौ नंबर पे सात सौ बच्चे होंगे, एक डाटा बता रहा हूँ, ऐसा नहीं कि सात सौ ही बच्चे होंगे।
लेकिन जैसे ही मेरे भाई अगर वहाँ पे नंबर बढ़ा कि 102 नंबर कटअप जाएगा, सपोज़ करिए जब बढ़े, जब कटअप बढ़ेगी तो हमेशा याद रखना बच्चों की संख्या में बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा प्रभाव देखने को नहीं मिलेगा। क्यों? क्योंकि भैया ज़्यादा नंबर बहुत कम बच्चों का होता है, नंबर कम ज़्यादा बच्चों का होता है। सपोज़ करिए अगर आपका अंठानवे नंबर कटअप गया तो यहाँ पे आपका लगभग हो सकता है 800 बच्चे आ जाए, लेकिन अगर 102 चला गया तो लगभग 740 या 730 बच्चे ही रह पाए, ठीक है। जिससे जैसे कटअप बढ़ती है बच्चों की संख्याएँ कम होती जाती है, जैसे जैसे कटअप कम होती है बच्चों की संख्या ज्यादा हो जाती है, ठीक है। तो ये बात को समझ लेना, ये मैं आप लोगों को एग्जाम्पल देने की कोशिश किया हूँ। अब बच्चे ज्यादा लेना है क्योंकि जब पहले 100 बच्चों को लेना था, अब वहाँ पे इसको 170 बच्चे को एक, एक अप्रोक्सीमेट लेना है, तो कटअप क्या होगा, कम जाएगा। तो याद रखना इसमें बच्चों की संख्या ज्यादा हो जाएगी। तो याद रखना कि जिस प्रकार से वैकेंसी बढ़ी कटअप कम जाएगी। अब कौन सा कौन सा स्टेट में कितनी कटअप जाएगी मैं आपको बता दूँ भाई, रेड जोन में मैंने रखा है, देखिए यहाँ पे आता है रेड जोन। रेड जोन ऐसे जोन है जहाँ पे सबसे ज्यादा कटअप जाती है। मैंने पहले बताया था कि यूपी, हरियाणा, बिहार, उत्तराखंड, मध्य प्रदेश, राजस्थान, ये ऐसे राज्य हैं जहाँ पे कटअप हमेशा ज्यादा जाता है। इसके पहले जो मैं कटअप बताया था भाई एक सौ उनतीस से लेके 113, अब यहाँ पे 4 नंबर कम लेके चले जाना, 3 से 4 नंबर। इससे अगर आपका 125 प्लस बन रहा है, ठीक है, 125 और लगभग आपका 110 के बीच में बन रहा है, तो आप 100% अपनी तैयारी आप मतलब एक सेफ जोन में हो, ठीक है। ये आपको बता दिया हूँ you red zone वाले बच्चे। अब कुछ येलो जोन वाले, अगर मैं बात करूँ मिडल जोन, जिसका जोन मतलब बीच बीच में रहता है, जिसका कट ऑफ, वो झारखंड, दिल्ली, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश, छत्तीसगढ़, चंडीगढ़, वेस्ट बंगाल, पंजाब, यहाँ पे मेरे प्यारे भाई तिरानवे से लेके 115 के बीच में मैं पहले बताया था डाटा। अब अगर मैं बता दूँ कि दो तीन से चार नंबर कम कर लेना, 111 से लेके मेरे भाई 90 के बीच में अगर बन रहा है तो आप सेफ जोन में हो, आपका होने का पूरा का पूरा संभावना है। अच्छा ठीक है, फाइनल पे मैं इसे प्लस जितना होगा उतना आपके लिए फाइनल। और बाकी जितने स्टेट्स बच गए हैं वो सभी स्टेट्स में मेरे भाई 85 टू लो मैंने बताया था, लेकिन अब बता रहा हूँ कि भैया अगर 81 से 81 या 81 से प्लस या 81 से नीचे भी हल्का भी है तब भी आपकी फाइनल होना 100% संभावना है, ठीक है। ये पूरी। अच्छा मैं बता दूँ मेरे प्यारे भाई सभी बच्चों के लिए कि जो बच्चे SSC GD 2025 के लिए तैयारी करना चाह रहे होंगे, मेरा बुक आ चुका है, कंप्लीट प्रीवियस ईयर में दे दिया हूँ, 35 पेपर्स पूरा सॉल्व पेपर है, तो जो जो 2024 में एग्जाम हुए हैं, जो भी बच्चों को लेना होगा, जिसका लिंक हमने कमेंट बॉक्स और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। बेहतर तरीके से सॉल्व किया हूँ हर वो चीज़ें बारीकी तरीके से, जिसमें आप लोगों को क्यूआर स्कैन करेंगे तो आपको पूरा डाटा, टोटल एग्जाम्स के पूरे पूरे के पूरे पूरे डाटा आप लोगों को मिल जाएगा। बेहतर तरीके से सोल्यूशन दिया गया, चाहे वो जीके जीएस हो या आप लोग का मैथ हो या रीजनिंग हो, ठीक है। चलिए याद रख लेना इन बातों को। अभी मैं बता दिया था कि किस प्रकार से ले सकते हैं, इसका लिंक हमने कमेंट बॉक्स और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दोनों दे दिया है, ठीक है, जिसका लिंक हमने यहाँ पे अवेलेबल करवा दिया है। अब यहाँ पे बोला कि वैसे कौन से कौन से स्टेट में कितनी कटअप जाएगी, मैं आपको डाटा दे चुका हूँ। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक शेयर दोनों कर लीजिएगा। मैं पूरा अच्छे से बारीकी से समझाने की कोशिश किया हूँ अपने दम तक जितना मेरे से हो सकता था वो। और आप चीज़ें आप अगर जैसे लग रहा है कि मेरा इतना नंबर नहीं बन रहा है तो आप बे, बेशक मेरे प्यारे भाई नेक्स्ट वैकेंसीज की जरूर तैयारी रखिए। आपके नंबर अच्छे भी हैं तब भी आप रखिए, कि ना जाने कब कैसे क्या हो सकता है, बट कटअप बहुत, क्योंकि भैया हम लोग एक अनुमान लगा सकते हैं, कंफर्म या फाइनल नहीं बता सकते, ठीक है। तो इस बात को समझ लेना। चलिए वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक शेयर दोनों करिएगा। मिलते हैं आप लोग को नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय Bharat। Thank you for support me guys, bye bye, thank you.